हेलो एब्रिवान असलाम अलेकुम आज हम लोग अकैडमी कुर्टू में नजीर अहमद दहलवी के बारे में जिनकों डिक्टी नजीर अहमद भी कहते हैं के बारे में पढ़ेंगे जो थे बहुत ही फेमस शोशल और रिलिजियस समाजिक और धार्मिक सुधार करते हैं रिफॉर्मर थे और बहुत अच्छे ओरेटर थे उनकों हिंदी में वक्ता बोला जाता है हिंदी में वक्ता कहा आता है बोलने वाला बहुत ही कन्विंसिम उनकी स्पीचेज होती थी उन्होंने तीस किताबे लिखी नजीर एमद की पैदाईश जो है 6 दिसंबर 1836 में जिला बजनूर में हुआ था और उनके वालिद का नाम सादत अली था जो की एक टीचर थे उन्हो पैदार रहमत की अबताई तालीम गाओं के ही मकतब में हुई और उनके वालिद ने अर्बी फारसी के तालीम के लिए अगय के वालिख की तालीम के लिए उनको स्कॉलर्शिप मिला था तो उन्हों न्हों ने दिल्ली में ही अर्दू सब्जेक्त में उन्होंने रेडमिशन ले लिया और उसी दराद अबदुल खालिक के इस गाइडन्स में उनके वालित सहहब ने उने चोड़ा था और बाद में आके जाके अबदुल खालिक सहरब की पोती से ही उन्होंने शादी की थी तेरा साल के उम्र में उनके वालिद का नेजीरमेत की वालिद का दिकाल हो गया। शादी के बाद पैसा कमाने के लिए पंजाब में एक अलबी के टीचर के तौर पर वहां छोटे से स्कूल में बढ़ाने लगे। और फिर आगे जाकर के वह कानपूर में डिप्ती इस्पेक्टर हो गया। डिप्ती नजीरमत को अर्दू का वली नॉवल निगार कहा जाता है। क्योंकि उनका मिरातुर उरुज जो है वो 1879 में पब्लिश हुआ और उसका जो दो किरदार है उसके अकबरी और अजगरी दो वहनों की कहानी है। इसमें अगबरी बड़ी वहन रहती है। असगरी चोटी अजगरी इंटेलिजन रहती है, अगबरी थोड़ी बयाकुफ थी। अँनका किस तरह से लोग काूंप्रूमेंट होता हा है किस तरह से से वह सब उसके है। फिर इसके बाद 1872 में उन्होंने बिनातु नाश लिखा जिसमें जिसका मेन कारेक्टर है वह अजगरी जो मेन कारेक्टर है और इस नौवल में उन्होंने तालीम पर खासा जोड दिया है फिर इसके इलावा तौबत नसू है जिसमें उन्होंने धर्म से जुड़े कुछ ची जेसे रिफॉर्मा थे तो उसके उपर उन्होंने इस नाविल में उन्होंने ये दिया जोड़ दिया है इसके लावार उन्हें इबनुल वक्त, मुहसिनात, उम्मतुल उम्मा और नजीर अहमत के आखरी नाविल है रोवाय सद्का है जो की 1884 में बबलिश हुआ और नजीर अहमत के नाविलो को अगर हम देखें तो उतके जहने काफी दूर अधर असरात होते थे मतलब की काफी लंबा असर उसका होता था और उन्होंने काफी हद तक हर फिल्ड को छुआ जहां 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 पे बुराईया देखी जहां जहां पर improvement चाहिए था वहां वहां पर उस सारे field के बारे में उन्होंने लिखा सारे इसको अज़जा को उन्होंने चुआ 14 साल की उम्र में नजीर अहमद को paralysis असर हुआ और 28 दिसंबर 1910 में उनका इंतकाल हो गया और इसके बाद हम लोगों डेप्टि नजीर अहमद की एक novel का ही एक conversation है दो मा बेटी के बीच के है उसके बारे में हम लोगों पढ़ना है फैमीदा और मंजली बेटी हमीदा की गुफतवगी जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे थांक्यू झाल